हलोशा कि व्लकॉम बाक टो आ चानल बिलीविल अंग। हाँड का há Колसी अ हमंदा हिस्ते लेक्चर है हिए लास्ट लेक्चर होगा हमारे अडमिशन ऑफ़ अ पार्टनर के चाप्टर में से हमारा अ मार अडमिशन ऑफ़ अ capital का उसी से related जो question बचा हुआ है उसको आज हम complete करेंगे और जानेंगे कि आगे की calculation या आगे किस तरीके से entries होनी है तो चलिए बिना time waste करते हैं शुरू करते हैं अपना आज का ये lecture स्क्रीन पे वही question available है जो कि हम लोग ने हमारे last lecture में किया था और इस lecture में हम लोग देखेंगे ये वही question है जिसमें अनल्स, उनियल, सुशील और आपकी जो शशी थे उनके बारे में हम लोग calculation कर रहे थे इसमें शशी की capital के जरीए हम लोग ने capital adjustment कर रहा था और इसके बाद में हम लोग ने partners capital account पर class over करी थी अपनी वहाँ पे आपका जो अनिल का credit balance वहाँ पे हमारा जो अनिल है उसका जो credit balance है वो किता था 51,325 इतना था और debit में कितना था 74,460 और सुनीन किता था 43,121 और debit किता था उसका 62,015 आप लोग ने अगर note किया होगा तो ठीक है नहीं तो आपके screen पे पिच्चर आ रहे है जिसमें वही question हम लोग ने जो लगाया था वही है जो solution दे रखा था उसमें यही यही balance यह balance डेबिट साइट का था और यह balance credit का और यह debit का अब आपको अब हम यह तो लिखा नहीं है credit साइट जितना भी balance था अनेल की column का सुनील के सुमित के और सुशील के तो उन सभी के column को हम लोग उने क्या कर दिया है प्लस कर दिया है एक बार नाम देख लें अनिल सुनील सुशील और शशी है अच्छा अनिल सुनील और सुशील है सुमित नहीं है यहाँ पर मैं गलत लिख दिया सुशील ठीक है इतना समझ में आया अब देखिए जब अपने credit साइट जो column दे रखा था उसका जब अपने अनिल का संग किया तो कितना आया 51,325 ठीक है और फिर जब आप debit side आपने देखा तो वहाँ पर कितना total है 74,460 तो बड़ा कौन है debit side ज्यादा है credit कम है न तो इन दोरों के बीच का difference निकाल दीजे 74,460 में से minus कर दीजे 51,325 को तो कितना आएगा 23,135 कितना आएगा difference यहाँ पर लिखने है 23,135 अब आप कहोगे कि मैं इससे लिखना कहां है तो यह जो है न यह कहां पर mention करेंगे हम लोग ने जो बनाया था उसमें किदर side यह debit side देखे यह किसका है अनिल का है ठीक है अनिल का वालम है तो अनिल की इधर side कितना लिखा हुआ है 7,4,4,6,0 लिखा हुआ है ठीक है यह 2 balance carried down वाला ही तो balance लिखा हुआ है राइगा अब यहाँ पर ज्यादा है यहाँ पर कम है कम यहाँ पर तो जिधर कम होगा महाँ पर difference लिखेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे 2 cash account कितना 23,135 23,135 यह entry कहां जाएगी credit कॉलम में ठीक है clear next इसी तरीके से यहाँ पर क्रेडिट कम है debit ज्यादा है तो difference कहां जाएगा difference पर निकाली जे किता है 62,050-43,121 किता है 18,920 किता है जाएगा 18,920 यह भी difference कहां जाएगा आपका credit कॉलम में जाएगा ठीक है credit कॉलम में जाएगा next सुशील 29 नहीं आप है फिर अब क्या करोगे सुशील सुशील का कितना था सुशील का 22,000 क्रेडिट है और 37,000 इतना है तो यानि की difference कितना आएगा 37,230 माइनस 22,513 किता है 14,770 यह भी credit side कॉलम में जाएगा आप लोग एक बार हमारा last lecture जरूर देख लीजेगा क्योंकि वहाँ पे आपको एक amount करके बताए थी इसकी बताई था ठीक है यहाँ पे to cash करके तो सबके कॉलम में आपको यह सारी entries कर देनी है ठीक है अगर माल लिजे credit बड़ा होता, debit कम होता तो जो difference आता वो debit के कॉलम में जिधर कम है उधर side आप difference amount दिखाते हैं इतनी बात तो समझना आ गए होगी अब आपको prepare क्या करना है अब आपको prepare करना है cash account तो cash account नहीं पर prepare करके बता दे रहें कैसे prepare होना है cash account का कॉलम आपका इस तरीके से बनेगा ठीक है अब देखें इसमें होना क्या है क्या करते हैं जो भी balance sheet में आपको दे रखा है वह entry आप यहां पर सबसे पहले करते हैं balance sheet में आपको कित्ता दे रखा है balance sheet में cash at bank दे रखा है 8,890 तो यहां पर लिखेंगे आप यहां पर रिखेंगे to balance carried brought down कितना 8,000 8,890 इतना दे रखा है अब आपको करना क्या है इतना देने के बाद आप क्या करेंगे जो जो entries cash की entry हुई है partners capital account में सारी entries credit side हुई है तो आप यहां पर रिखेंगे two partners capital account क्या आएगा यहां पर ही सारी amount आएगी एक आएगा 14,717 ठीक यह तो ऐसा कर लीजे यहां पर लिखेंगे ए अनिल, सुनील और सुशील ठीक है यहां पर लिख दीजे अनिल का किता है 23,135, 18,929, 14,717 इनका sum करके यहां पर लिखेंगे इसके बाद में आप लिखेंगे two, two करके लिखेंगे हम लोगोंने last वाले either side में किया था two cash account और किसका लिखा था two cash account यह लिखा था क्यूंकि शशी अपनी capital लेकर रही है तो यहां पर लिखेंगे two partners capital account partners capital account कितना 24,820 ठीक है अब इन सब का sum कर लेते जरा हम लोग कितना है 23,135 प्लस 18,929 प्लस 14,717 इक्वल्स 56718 तेखें यह जो यहां इस column में आपने लिखा है ना इस यह जो amount है इसको आप कहोगे debit balance क्यों कहोगे debit balance क्यों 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 क्यो तो यहां पर जो difference आ रहा है ठीक तो यहां पर डिरेकले यह पता चल रहा है कि हमारे जो partner से अपनी capital को fix करने के लिए उनकी firm में जो capital है वो इतनी है लेकिन उन्होंने fix करके कितनी रखी है fix उन्होंने ये करी है ठीक है तो यहां तक करने के लिए उन्हें इतना amount और add करना पड़ेगा तब जाके 74,460 अनिल का capital बनेगा इसलिए आप credit column में लिख रहे हैं सेम आज सोनील और सोशील में भी हुआ है ठीक है इसलिए हम लोगों ने difference निकाल के उनके column में दिखाते हैं अगर यही amount आप debit में लिख रहे होते हैं अगर यह amount पलट जाता है यानि कि मालीजे debit कम होगया आप credit जाता है इसका मतलब अब फर्म में आप अपनी capital को fix करने चल रहे हैं तो credit जो आपको fix रखनी है उतनी आपके पास पहले से थी लेकिन उससे extra amount है तो जो extra amount है उससे आप निकाल लेते हैं अगर आप debit कॉलम में कोई भी entry कर रहे हैं to या buy cash करके ठीक है तो उसका मतलब यह होता है और यहां पर यह चीज तो समझ गए entry कैसे करने है then अब आपको और कोई entry तो है नहीं टोटल कर देना है तोटल कर दीजे आपने करना है 8,890 प्लस 56,718 प्लस 24,820 तो किता है 90,420 है तो यहां पर लिखेंगे to balance carried down 90,428 तोटल आपका 90,428 यह हो गया I hope इत्ती चीज ख्लेर हो गई होगी इसमें कोई दिक्कत नहीं आई होगी अब हमने करना क्या है balance sheet prepare करनी है तो यह हम rough कर दे रहे हैं अब देखिए करना कैसे है सबसे पहले हम लोगों नहीं करना है balance sheet प्रिपर करनी है तो balance sheet में आपने करना क्या है creditors bills payable reserve तो distribute हो गया तो लिखने की जरुवत नहीं यहाँ पर capital लिखेंगे आप capital आएगी अब ए अनिल सुनील सुशील शशी ठीक है और शशी इन चारों खी यहाँ पर कौन सा balance लिखेंगे यहाँ पर आपको यहाँ पर इतनी entries करनी है इसके पात में आपने करना किया यहाँ पर land and building लिखना है land and building अब land and building की amount कितनी है उस पर कोई adjustment था land and building हाँ दे रखा है land and building पर कि आपकी building के value किती हो गई है 65100 बढ़ गई है तो यहाँ पर आपने लिखना क्या है 50,400 करना है अब appreciate हुई है तो यहाँ पर plus करके amount कर देंगे और यहाँ पर लिखेंगे आप कितना 65,100 ठीक है तो कितना आया था यहाँ पर कितना आएगा आपका आएगा यहाँ पर 14,700 होगा तभी ना आपका 16,100 आएगा तो यहाँ आपने करना क्या है फर्नीचर का फर्नीचर लिखना है फर्नीचर का amount कितना है 7,350 लेकिन वो क्या हो गई थी 920 से कम हुई है तो लिखना है 7,320 और depreciate हुई है इसके minus कर देंगे आप 920 तो कितनी अब value बची इसकी value बची है इसकी value बची है आपकी 6,100 ठीक है तो आपने stop को लिखना है स्टॉक दे रखा है स्टॉक कैसे लिखेंगे 29,400 है तो स्टॉक पर कोई adjustment आप 10% depreciation है तो लिखें 29,400 इसका 10% depreciate हुआ है माइनस होगा तो 2940 माइनस कर देंगे और यहाँ पर अम आपकी देंगे इसको रफ करते रहे हैं क्योंकि यह काम हमारा हो चुका है ठीक है इसके बाद में डेटर्स दे रखा है डेटर्स बनाया है लोगोंने डेटर्स पर कोई adjustment नहीं थी तो डेटर्स जितने हैं वैसे ही लिख देंगे 26,460 इसके बाद में आपने करना क्या है cash at bank लिख रहा है cash at bank कितना balance दे रखा है 90,420 तो 90,428 यह आपने कर देना है फिर equal कर देंगे आप ठीक है यहां पर creditors की amount जो थी 18,900 फिर bills paper था 6,300 फिर आपने capital यहां पर अपनी लिख देनी है फिर आप जब इनका sum करेंगे तो equal balance आ जाएगा बस आपने इतना ही करना था balance रिपर करनी के लिए यहां पर हमारा जो admission of a partner का जो chapter है यह हो जाता है complete इसके बाद में हम लोग बात करेंगे हम हमारे इसके next chapter के उपर तो मिलते हैं हमारे next lecture में नए chapter के साथ Till then keep learning with believe in learning stay safe stay happy and be energetic झाल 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 झाल